एक बड़ी खबर आ रही है जो कि kangna ranaut से जुड़ी हुई है। आपको पता ही है कि सुशांत सिंह राजपूत मामले में kangna ranaut काफी बढ़ चढ़ करके, आगे बढ़ करके उन्होंने हिस्सा लिया था और उन्होंने आवाज बुलंद की थी। यहां तक कि kangna ranaut मुंबई के जितने भी माफिया थे या जितने भी सरकारी तंत्र थे उनसे भी उन्होंने पंगा ले लिया था। और उस वक्त kangna ranaut काफी जोश के साथ सुशांत सिंह राजपूत के इंसाफ के लिए आगे आई थी। लेकिन इसके पीछे मकसद क्या था, ये मकसद हमें उस वक्त समझ में नहीं आया था। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, आपको याद होगा कि तुरंत ही उन्होंने ये कहा था कि उन्हें महाराष्ट्र सरकार से, महाराष्ट्र पुलिस से डर है, तो इसके लिए उन्हें वाई सिक्योरिटी प्रदान की गई थी। और अब जो बात निकल करके सामने आ रही है कि ये सारा कुछ एक राजनीतिक एजेंडे के तहत किया जा रहा था। अब kangna ranaut मथुरा से चुनाव लड़ने वाली हैं। मथुरा वही श्री कृष्ण की नगरी, और यहाँ पे आपको पता है कि hema malini यहाँ से वर्तमान में सांसद है, लेकिन उनकी उम्र छिहत्तर साल हो चुकी है और भारतीय जनता पार्टी में पचहत्तर साल के ऊपर रिटायरमेंट का प्लान चलता है, जिसके कारण से अब hema malini ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया है और वहां से kangna ranaut चुनाव लड़ने की पूरी तैयारी कर चुकी हैं। पिछले कुछ समय से कई बार kangna ranaut ने मथुरा और वृंदावन का दौरा किया है और राजनीतिक गलियारे में ये हलचल तेज है कि इस बार kangna ranaut मथुरा से सांसद बनेंगी। और ये सब कुछ एक पूरे प्लान के तहत किया जा रहा है। बहुत ही तेजी से kangna ranaut सुशांत सिंह राजपूत के मामले में कूदी थी और वहां पे उन्होंने धमाल मचाया था, इससे लड़ाई उससे लड़ाई, ये बातें वो बातें, जो कि एक चर्चा में बनने के लिए, राजनीतिक रूप से जो चर्चा में बनने के लिए जो एक प्रोपेगेंडा तैयार किया जाता है, उसमें वो सफल रही थी और सुशांत सिंह राजपूत के नाम का जम करके इस्तेमाल किया था उन्होंने। लेकिन इसके पीछे का एजेंडा कुछ और था। अब वो एजेंडा सामने आ चुका है और उसी एजेंडे के तहत राजनीतिक दृष्टिकोण से kangna ranaut ने पहले तो ये कहा था कि हिमाचल से मैं चुनाव लड़ूंगी, लेकिन अब जो खबर आ रही है उसके मुताबिक मथुरा से उनका चुनाव लड़ना तय है। और मथुरा की राजनीति में सरगर्मी काफ़ी तेज हो चुकी है, क्योंकि वहां से उत्तर प्रदेश सरकार के पूर्व मंत्री श्रीकांत शर्मा भी बड़े दावेदार हैं और उन्होंने भी अपनी पूरी जुगत भिड़ा रखी है कि इस बार सांसद का चुनाव उन्हें लड़ना है। लेकिन कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि श्रीकांत शर्मा के ऊपर kangna ranaut भारी पड़ रही हैं और इस बार मथुरा में एक बिल्कुल ही नई लड़ाई लड़ी जाएगी, क्योंकि मथुरा में पिछले 10 साल से hema malini सांसद हैं जो कि फिल्मी दुनिया से ही है और इस बार भी ये उम्मीद किया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी किसी ऐसे ही फिल्मी दुनिया के आदमी को टिकट देगी और चुनाव लड़ाएगी, जिसमें kangna ranaut का नाम सबसे सामने आ रहा है। और वर्तमान में जो भारतीय जनता पार्टी के जो लोकल नेतागण हैं उनमें बहुत ही बेचैनी और दुविधा उत्पन्न हो गया है कि कैसे अब क्या किया जाए, क्योंकि मथुरा की सीट काफ़ी हॉट सीट है और पूरे देश की नज़र रहती है मथुरा के सीट पे। लेकिन समस्या इस बार अलग हो चुकी है और kangna ranaut मथुरा से चुनाव लड़ने वाली हैं, इस बात की पुख्ता जानकारी सूत्रों के हवाले से पता चला है। अब लेकिन जल्दी ही इस बात की घोषणा भी हो सकती है। जय हिंद, जय भारत।